ब्रमान की द्याविक शक्तियों से भरपूर इन स्विच वर्ड का अप्योग इस तरह से किया जा सकता है। पहला बीना लाइन वाले सफेद कागस के टुकड़े पर अपनी इच्छा को पूरा करने वाले स्विच वर्ड को छाट कर नीली या काली स्याही वाले पैंसे लिखें इस इच्छा पूर्सी चिट को एक जगह रखकर इस पर पानी से भरा शीशे, स्टील या किसी भी धातों स गिलास में और पानी डालते रहे हर बार पानी पीते समय अपनी इच्छा को पूरा होते हुए देखने की कलपना करें हर घूंट इच्छा पूर्टी की एक खूराक है जितनी बार थोड़ा थोड़ा पानी पिएंगे इच्छा उतनी जल्दी पूरी होई इस क्रिया में समस इस्या के अनुसाल कुछ घंटे, कुछ दिन या कुछ महीने भी लग सकते हैं, लेकिन विश्वास और दिर्ण निष्टे के साथ उपाय करते रहने से लाप अवश्या मिलता है, इच्छा पूरी होने पर वो चित जला दे और नई इच्छा के लिए नई चित बनाए, दूसर इसे अपयोग स्विच वर्स को किसी स्टीकर वाली टेप या डॉक्टर्स टेप पर लिख कर किया जाता है, इसे अपने शरीर के बाई तरफ, हाथ, पैल या किसी भी भाग पर चिपका दे, जो लोग बाई हाथ से काम करते हैं, वे अपनी दाई तरफ चिपाएं, खराब हो पर दूसरी चिप बनाएं और इच्छा पूरी होने पर चिप जला दे, तीसरी विधी के अनुसार स्विच वर्स को कागस की चिप पर बनाकर अपने तक्ये के नीचे रखें, ताकि रात को सोने पर इसका आसर रात भर होता रहे, इन तीनो सुरक्षित और आसान तरीकों मे इसरे विधी को, क्या दो विधीयो को या जलजी इच्छाप्राप्ट करने के लिए तीनो विधियो का एक साथ इस्तिमाल किया जा सकता है, यजि किसी दूसरे वक्ति की healing या इच्छा पूर्टी के लिए स्विच वर्स का इस्तिमाल करना है, तो एक आगस पर पहले उसका नाम के चारो तरफ बोल बंद घेरा यानि सर्कल बनाएं, फिर स्विच वर्ड लिखें और उसके चारो तरफ बोल बंद घेरा बनाएं, अब एंजल नमबर लिखें और उसके चारो तरफ बंद बोल घेरा बनाएं, उस शीट पर पानी का गिलास रखकर उसे दिन भर बार बा पानी पिलाते रहे इसके अतिरिक उसके तक्ये के नीचे भी एक किट रख दे